जैसा कि आप जानते हैं कि थियोडोलाइट एक जटिल उपकरण है, जिसके साथ सावधानी पूर्वक और कुशलता से काम करना चाहिए। आप यह भी जानते हैं कि इस उपकरण को इस्तेमाल करते समय बहुत सी अचूक सेटिंग्स लगानी पड़ती है। इसलिए थियोडोलाइट इस्तेमाल करते समय त्रुटियाँ होने की संभावनाएँ अधिक हैं। इसलिए आपको जानकारी होनी चाहिए कि थियोडोलाइट सर्वे में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, जिससे आपको उन त्रुटियों से बचने में मदद मिले। तो थियोडोलाइट सर्वे में वे कौन सी चीजें हैं जिनके बारे में सर्वेयरों को जानकारी होनी चाहिए कि वे उनको करें या ना करें। आइए इस मॉड्यूल थियोडोलाइट सर्वे में क्या करें और क्या ना करें के माध्यम से इसके उत्तर का पता लगाते हैं। स्वागत है। यह मॉड्यूल पूरा करने के बाद आप निम्न कर सकेंगे। उन चीजों की सूची बना सकेंगे जिनको थियोडोलाइट सर्वे में करना चाहिए और नहीं करना चाहिए।